इस वीडियो में हम लोग Especiation Process को Define करेंगे और देखेंगे कि नीचर में कितने तरह के Especiation संभव है और मौझूद है और उनके बीच क्या Difference है और उनका क्या Time Frame है तो सबसे पहले हम लोग Especiation को Define करेंगे Especiation का मतलब है Formation of New Species नए Especiation के Formation को Process को हम लोग बोलते है Especiation नेचर में चार तरह के Especiation मौझूद है एलोपैट्रिक, पेरिपैट्रिक, पारापैट्रिक और सीमपैट्रिक सबसे पहले हम लोग एलोपैट्रिक को Define करते हैं एलोपैट्रिक, पेरिपैट्रिक का पूरीजन होने के लिए किसी तरह का फीजिकल बैरियर चाहिए बहुत सारे इस्पीशी रहते हैं। और किसी कारण से ठीजिकल बारियर में किसी तरह का पहार के लिए ढोया और पानी का पहार की टीझ या और II इक दुषे को क्रॉस नहीं कर पारहे हैं फीजिकल बारियर है और और समय के साथ अपने अपने कंडीशन के नुसार जिस तरह का उनका जोग्राफिकल एडिया है उसके नुसार अपने आपको चेंज कर लेते हैं और इस तरह से जो पहले साथ रहते थे अब नए नए species बन जाते तो इस तरह का species होने के लिए Alopatric species बनने के लिए 蛬 होना जैनली है और physical area बनने के साथ इसी तरह का species बनने में काफी समय लगता है millions of years ठीक उसी तरिके से एक दूसरा specification है Peripatric specification या Allopatric specification से थोड़ा मिलता दूलता है इस परिस्तिती में हम लोग पाते हैं क्या कि main area से कुछ species और छोटे group के species isolate होते हैं और जो isolate होते हैं आपस में काफी similar रहते हैं और species को हम लोग कभी-कभी founder species भी बोलते हैं क्योंकि नए area में species का निर्मान जो कर रहे हैं यहां से isolate होके हो रहे हैं और इस तरह के species को हम लोग para patrick species को कहते हैं ठीक उसी तरीके से एक दूसरे तरह का species है जिसको हम लोग बोलते हैं para patrick species इस species में किसी भी तरह का geographical separation की कोई जरुवत नहीं है For example, grass के कुछ species इस area में रखते हैं और कुछ दूसरे area में रखते हैं अगर किसी कारण से इस area के grass में किसी तरह का pollution हुआ और इस बज़र से अपने आप को change किये क्यों change किये? क्योंकि वो survive करना चाहते हैं और उस तरह के changes से नए तरह का species इभल हुआ और इस तरह के species method को हम लोग पारा पैट्री के species करते हैं दूसरे तरह का एक species है सीम पैट्री के species इस तरह के species में भी कोई physical barrier की कोई जरूवत नहीं है और इस तरह के species में अगर किसी तरीके से genetic makeup में changes आया due to example के लिए polymorphine और इस वज़ा से genetic makeup पहले वाले species से different हो गया तो आपस में ओ लोग क्या कर सकते हैं reproduce नहीं कर सकते हैं और genetically different हो गया है इस तरह के species हैं सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कीजेगा अगर आपने इसको पसंद किया होगा तो इस वीडियो को जरूब लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजेगा अगर आपकी किसी तरह की कोई और वीडियो बनाने की इच्छा है तो आप comment box में लिखिएगा या हमको WhatsApp message कर सकते हैं थैंक यू उप टह प्यू पोग आपकी कोई यू लाइक की होगा हमको पनाने की किसी तरह genau है पुलिक के लिफएग्पनेटकों में रयो